Ram mandir पर पहली तारीख, Ram mandir का काउंटडाउन शुरू। जी हां, आज देश के लिए बेहद अहम दिन है। आपको बता दें, अब से डेढ़ घंटे बाद सुबह साढ़े दस बजे सुप्रीम कोर्ट की पांच जजों की संवैधानिक पीठ बैठेगी। अयोध्या मामले में डेढ़ घंटे बाद शुरू होगी सुनवाई। मामला इस संवैधानिक पीठ के सामने साफ, पांच जजों को सुनवाई करनी है। Ram mandir अयोध्या जमीन विवाद की सुनवाई रोज की जाए या फिर खास तारीखों पर। अब से डेढ़ घंटे बाद शुरू होगी सुनवाई। बड़ी बात यह है कि कोर्ट इस बात को, ऐसा जानकार कह रहे हैं कि सिर्फ भूमि विवाद नहीं मान रहा है। आप सोचिए, पांच जजों की संवैधानिक पीठ बैठ रही है, यानी संवैधानिक पहलुओं की समीक्षा भी इसके दायरे में आएगी। दो तस्वीरें आपके सामने, अयोध्या में हो रहा है मंदिर का इंतजार और सुप्रीम कोर्ट में आज आखिरी सुनवाई की पहली तारीख है दस जनवरी। आज कोर्ट क्या कहेगा, ये सबसे बड़ा सवाल है और पूरे देश की नजर इस बात पर। हम आपको बता दें, दो हज़ार उन्नीस से पहले मंदिर बनेगा या नहीं, जनमानस के मन में ये सवाल है। Ram mandir पर आज कोर्ट क्या कहेगा, अयोध्या जमीन विवाद पर क्या रोज हो पाएगी सुनवाई, किस तरह से ये पूरा मामला आगे बढ़ेगा, सुप्रीम फैसले का हमें रहेगा इंतजार। लेकिन इस बड़ी खबर से जुड़ी बड़ी बातों के लिए आपको लेकर चलते हैं प्रतिमा के पास।
जी नेहा, बिल्कुल शुक्रिया। आज Ram mandir पर आखिरी सुनवाई की पहली तारीख है, बेहद अहम दिन है। सभी निगाहें देश की सर्वोच्च अदालत पर टिकी हुई हैं क्योंकि Ram mandir पर बड़ा अहम दिन है आज। उन सभी पक्षकारों के लिए जो इस मामले में पक्षकार हैं, उसके अलावा उन सभी राम भक्तों के लिए भी जो चाहते हैं जल्द से जल्द अयोध्या में Ram mandir का निर्माण हो जाए। तो अयोध्या केस पर live अपडेट, बड़ी जानकारी हम दे देते हैं। सुप्रीम कोर्ट में अयोध्या विवाद पर आज सुनवाई होगी, जिसके लिए सुबह साढ़े दस बजे का समय तय किया गया। सुबह साढ़े दस बजे इस मामले की सुनवाई शुरू हो जाएगी। ऐसे में बहुत कम समय बचा है। पांच जजों की संविधान पीठ इस मामले की सुनवाई करने वाली है। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई इस पीठ की अध्यक्षता कर रहे हैं। बड़ी बातें हम आपको बता रहे हैं। Ram mandir विवाद से जुड़े हुए जो अपडेट है वो हम लगातार अपने दर्शकों को बता रहे हैं। आज बेहद अहम दिन है। Ram mandir पर आखिरी सुनवाई की आज पहली तारीख है। सुप्रीम कोर्ट ये तय करेगा कि सुनवाई कब से होगी, यानी नियमित सुनवाई होगी या नहीं होगी, ये भी आज साफ हो जाएगा। रोजाना सुनवाई पर भी सुप्रीम कोर्ट आज फैसला कर सकता है कि नियमित तौर पर इस मामले को सुना जाए या नहीं। इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील पर सुनवाई, वही फैसला जिसमें विवादित भूमि को तीन हिस्सों में बांटने का आदेश इलाहाबाद हाईकोर्ट ने दिया था, उसी पर आज फैसला आ सकता है। बेहद अहम दिन है। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाईकोर्ट के इस फैसले पर स्टे लगाया था। ऐसे में बेहद अहम दिन है आज, बहुत कुछ साफ हो जाएगा। संत समाज ने जल्द से जल्द मंदिर निर्माण पर इच्छा जाहिर की है कि जल्द से जल्द निर्माण हो चाहिए, होना चाहिए। मुस्लिम पक्षकार ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला होगा उन्हें मान्य होगा। ऐसे में इंतजार किया जा रहा है कि फैसला आखिरकार कब आता है। Ram mandir निर्माण के लिए कानून बनाने की भी मांग उठी है, जैसा कि हम लगातार बताते रहे हैं।
सरकार से अध्यादेश लाने की मांग कर चुके हैं लोग, लेकिन पीएम मोदी ये साफ कर चुके हैं कि फैसले से पहले अध्यादेश नहीं आएगा क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में है, ये लगातार कर रहे हैं। तो अब हम नेहा के पास चलेंगे जो हमें बताएंगी कि वो पांच जज कौन है जो इस अहम मामले की सुनवाई करने वाले हैं। नेहा।
शुक्रिया आपका प्रतिमा। तो प्रतिमा ने आपको बताया कि Ram mandir जैसे बेहद अहम मुद्दे को लेकर के क्या कुछ डेवलपमेंट्स यानी बड़ी बातें रही हैं। अब आइए हम आपको ये बताते हैं कि पांच जजों की संवैधानिक पीठ जो आज सुप्रीम कोर्ट में, देश की सर्वोच्च अदालत में इस मामले को सुनने जा रही है, उसमें कौन-कौन से जज मौजूद हैं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रंजन गोगोई की अध्यक्षता में ये संवैधानिक पीठ बैठेगी और वरीयता के क्रम में आप देख रहे हैं चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ये इस पीठ का हिस्सा होंगे, नेतृत्व करेंगे। उसके अलावा justice S A Bobde, justice N V Ramana, justice U U Lalit और जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़। तो पांच ये जजेस हैं, माननीय जजेस, जिनकी बेंच संवैधानिक पीठ इस बात का फैसला करेगी कि अयोध्या जमीन विवाद की सुनवाई कैसे हो। खुद ये पीठ मान रही है कि ये फैसला राष्ट्रीय महत्व का होगा। सबसे पहले अयोध्या केस की पीठ को आप जानिए। 23 अप्रैल 2012 को सुप्रीम कोर्ट के जज बने Ranjan Gogoi, chief justice of India. 3 अक्टूबर 2018 को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बने रंजन गोगोई। सुप्रीम कोर्ट के चार वरिष्ठ जजों की प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल थे, जिन्होंने सीधे तब के सीजेआई दीपक मिश्रा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। आलोक वर्मा के केस में सरकार का फैसला पलटा। अभी हाल फिलहाल सीबीआई के पद पर उनको बहाल किया, हालांकि उनको ताकत नहीं दी, लेकिन ये एक बड़ा फैसला रहा जो रंजन गोगोई की तरफ से आया। अब जस्टिस एस ए बोबडे जो दूसरे अहम जज होने वाले हैं इस पीठ के, उनके बारे में जानिए। अक्टूबर 2012 में मध्य प्रदेश में हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने एस ए बोबडे। 12 अप्रैल 2013 को सुप्रीम कोर्ट के जज बने बोबडे साहब। निजता के अधिकार पर सुनवाई की पीठ में रहे हैं। ये बेहद अहम फैसला जो हुआ था उस पीठ का हिस्सा जस्टिस एस ए बोबडे रहे, मौलिक अधिकार को हिस्सा बताया था। तो अयोध्या केस की जो पीठ है उसमें जो जस्टिस हैं, जो जजेस हैं, उनके बारे में हम आपको बता रहे हैं। अगले अहम जज जस्टिस एन वी रमन्ना 2 सितंबर 2013 को दिल्ली हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने। 17 फरवरी 2014 को सुप्रीम कोर्ट के जज बने जस्टिस एन वी रमन्ना। 2016 में अरुणाचल में राष्ट्रपति शासन पर उन्होंने सुनवाई की थी। राष्ट्रपति शासन के फैसले को निरस्त फैसले करते हुए रमन्ना साहब ने फैसले को निरस्त करते हुए कांग्रेस की सरकार को बहाल किया था, बनाकर रखा था। तो ये बेहद अहम फैसला जो जस्टिस एन वी रमना ने किया था। इसके अलावा justice uu lalit की अब अगर हम बात करें तो अप्रैल 2004 में सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील बने justice uu lalit. 2G मामले में सीबीआई के वकील भी रहे हैं।
justice uu lalit 13 अगस्त 2014 को सुप्रीम कोर्ट के जज बने और आज अयोध्या मामले में संवैधानिक पीठ का हिस्सा है। तीन तलाक असंवैधानिक वाली बताने वाली बेंच में भी रहे। एक झटके में तीन तलाक को असंवैधानिक बताने वाली जो बेंच थी उसका हिस्सा justice uu lalit रहे। अगले जज का रुख करें, जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ भी आज की पीठ का हिस्सा। उन्नीस सौ अट्ठानवे में एडिशनल सॉलिसिटर जनरल, 2013 को इलाहाबाद हाईकोर्ट के ये चीफ जस्टिस बने। 13 मई 2016 को सुप्रीम कोर्ट के जज बने जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़। व्यभिचार को अपराध की श्रेणी से बाहर किया, उस फैसले का भी हिस्सा रहे जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़। तो अब आप ये देख रहे हैं कि किस तरह की तस्वीर है। रिनाउंड जजेस हैं ये, बेहद अहम फैसले इन्होंने दिए हैं और ये आए हैं अब अयोध्या जमीन विवाद की सुनवाई के लिए संवैधानिक पीठ के रूप में, जो अब से डेढ़ घंटे बाद तकरीबन सुबह साढ़े दस बजे इस बेहद अहम मामले की सुनवाई करेगी। लेकिन Ram mandir का मुद्दा कितना पुराना है, हाई कोर्ट ने इस पर क्या डिसीजन दिया था, कब से यह विवाद चलता आ रहा है और किस तरह का घटनाक्रम रहा है, पूरी डिटेल जानने के लिए एक बार फिर से चलेंगे मेरी सहयोगी प्रतिमा के पास।
शुक्रिया नेहा। Ram mandir पर पहली तारीख यानी आज बेहद अहम दिन है और सभी निगाहें देश की सर्वोच्च अदालत पर टिकी हुई है। आंकड़ों के जरिए अपने दर्शकों को हम समझा देते हैं कि आखिरकार ये पूरा विवाद है क्या। देखिए, मुकदमा 48,924 दिन पुराना ये मुकदमा है, जो Ram mandir या अयोध्या विवाद जिसे हम बता रहे हैं, अड़तालीस, एक सौ चौंतीस साल पुराना ये मुकदमा है, यानी बेहद पुराना ये मुकदमा, बड़ा लंबा इंतजार लोगों को करना पड़ा है। मूर्ति के बारे में हम जानकारी दे रहे हैं, पच्चीस हजार दो सौ इक्कीस दिन पहले रखी गई मूर्ति, रामलला की मूर्ति, यानी आज से उनहत्तर साल पहले रामलला की मूर्ति वहां पर रखी गई। बारह हजार बत्तीस दिन पहले ताला खुला, जो ताले, जिस ताले की हम बात कर रहे हैं, जिस विवादित भूमि की बात कर रहे हैं, वहां तैंतीस साल पहले ताला खुला। हम आंकड़ों के जरिए आपको समझा रहे हैं, नौ हजार पांच सौ तीस दिन पहले विध्वंस हुआ उसी Babri masjid का जो विवादित है जगह पर बनी हुई थी। छब्बीस साल पहले, छब्बीस साल पहले आज से पहले इसका विध्वंस हुआ। और ताला कब खुला हम आपको बता रहे हैं, मूर्ति कब रखी गई, आंकड़े आप देख रहे हैं। मुकदमा एक सौ चौंतीस साल पुराना, मूर्ति उनहत्तर साल पहले रखी गई, तैंतीस साल पहले ताला खुला, छब्बीस साल पहले Babri masjid का विध्वंस हुआ। आंकड़ों के जरिए हम आपको पूरा मामला समझा रहे हैं कि यह कितना पुराना मामला है। फैसला तीन हजार चौबीस दिन पहले यानी नौ साल पहले इलाहाबाद हाईकोर्ट ने फैसला दिया था, जिसमें विवादित भूमि को तीन हिस्सों में बांट दिया गया था। दो हजार आठ सौ तीन दिन से इंतजार किया जा रहा है, यानी नौ साल से इंतजार किया जा रहा है कि इस मामले पर नया फैसला क्यों कब आता है, क्योंकि इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया था। नेहा,
शुक्रिया आपका प्रतिमा। तो 2010 में इलाहाबाद हाईकोर्ट का जो फैसला आया उसके बाद अब सबकी नजर इस बात पर है कि सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है। ये बड़ा लंबा विवाद है, वर्षों से इस विवाद के सुलझाने का इंतजार हो रहा है। हिंदू पक्षकार है, मुस्लिम पक्षकार है, जो बेंच बनी है और आज जिस तरह से संविधान पीठ की सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है अयोध्या जमीन विवाद पर, मुस्लिम पक्ष इस पर क्या कह रहा है, आइए सुनते हैं।
देखिए, अदालत का हम सम्मान करते हैं और करते रहेंगे। जज साहब चाहे दो हो, चाहे तीन हो, चाहे पाँच, जितने ज़्यादा होंगे उतना अच्छा फैसला होगा, क्योंकि हिंदुस्तान का कानून है, कानून की बात लोगों को मानना पड़ेगा। जो भी कोर्ट फैसला करेगा उसको हम मानेंगे, चाहे वो हिंदू पक्षकार हो चाहे मुसलमान पक्षकार। लोग कहते हैं हम कोर्ट का फैसला मानेंगे, तो कोर्ट फैसला करे।
से लेकिन सवाल इस बात का है, पांच जजेस की बेंच तो बने बैठ गई, उसमें सबसे बड़ी बात है उनको चाहिए था कि एक मुस्लिम भी जस्टिस रहना ज़रूरी था, क्योंकि जो भी फैसला हो भाई सब हिंदू भाई हैं, सब जजेस हैं। गंगोली साहब ने शुरुआत चार पाँच चार को इकट्ठा कर लिया तो एक एक मुस्लिम तो पक्ष का होना ज़रूरी था।
तो मुस्लिम पक्षकारों को आपने सुना, जहां पर इकबाल अंसारी कह रहे हैं कि कोर्ट का जो भी फैसला होगा उसका स्वागत करेंगे। हाजी महबूब कह रहे हैं कि एक मुस्लिम जज इस पीठ में होना चाहिए था। हिंदू पक्ष जो उम्मीद लगाए हुए है कि कोर्ट का फैसला Ram mandir के पक्ष में आएगा, जल्द आएगा। हिंदू पक्ष का आखिरी सुनवाई की पहली तारीख पर क्या कहना है, आइए सुनते हैं।
हम तो भगवान से उम्मीद रखते हैं, भगवान के अलावा किसी से उम्मीद। एक भरोसा, एक बल, एक आस विश्वास, केवल भगवान का भरोसा, भगवान का विश्वास। और राम की इच्छा है सोई होई, करे अन्यथा आस नहीं कोई। भगवान की जो इच्छा होगी वही होगा।
हम लोगों को पूरी उम्मीद है कि जल्द से जल्द फैसला आएगा और भगवान श्री राम लला जी अपने ठाट से भव्य दिव्य मंदिर में विराजमान होंगे, टेंट से भव्य मंदिर में।
Ayodhya का इंतजार खत्म होगा।
जी निश्चित रूप से, क्योंकि संविधान पीठ गठित हुई है और चीफ जस्टिस महोदय हैं इसमें, जल्द से जल्द निर्णय कोई आ जाएगा जो इससे समाधान हो जाए।
तो आज का दिन बेहद अहम है। आज सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ, पांच जजों की ये पीठ इस बात का फैसला करेगी कि Ram mandir मुद्दे का जो समाधान है उसके लिए रोज सुनवाई हो या फिर कुछ खास तारीखें रखी जाए। संत समाज को आपने सुना, हिंदू मुस्लिम पक्षकारों को आपने सुना।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।